दोस्तों, हम सभी को Gardening का शौक़ होता है, पर विडंबना ये होती है कि कई बार हमारे पास Gardening के लिए जगह नहीं होती। तो हमारी वीडियोस जो है वो teracekitcngardning की होती हैं। छत पर हम सभी प्रकार की सब्जियां लगाते हैं। पर आज की वीडियो स्पेशल उनके लिए है जिनके पास बिल्कुल जगह नहीं है। छत पर भी थोड़ी सी जगह है जहाँ वो ऊंची बिल्डिंग्स हैं, उनमें बालकनीज बनी हैं, वो दोस्तों उनमें भी Gardening कर सकते हैं। आज की वीडियो खास इसी टॉपिक पर है कि आप कम से कम जगह में Gardening कैसे कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। मैं आपको दिखाना चाहूँगा, आप यहाँ देख सकते हैं कि हमने ऐसे दोस्तों पाइप्स यहाँ पर लगा रखे हैं। आप देखिए इन पाइप्स में रिज़ल्ट। हमने दोस्तों इसके रिगार्डिंग पहले भी वीडियो बनाई थी, लेकिन अभी हम रिज़ल्ट लेके आए हैं। बहुत सारे कमेंट्स थे कि इनमें सब्जी नहीं हो पाएगी या इनमें कोई भी प्लांट लगाएंगे उनमें फ्रूटिंग नहीं आ पाएगी, लेकिन नतीजे आपके सामने हैं। आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ हमने बैंगन के जो पौधे लगा रखे हैं, इसमें कितने बड़े बैंगन लगे हुए हैं। तो दोस्तों जो नीचे यहाँ पर प्लांटर्स थे, अभी हमारे पास ये खाली हो चुके हैं। हमने इनमें शिमला मिर्च, टमाटर वगैरह सब कुछ लगा रखा था। आप वीडियो देख रहे होंगे जब इस पर सारा कुछ ये लगा हुआ था। हमने खूब हार्वेस्टिंग यहाँ से की है। अभी फ़िलहाल इन पर बैंगन लगे हुए हैं। तो आपको बताते हैं कि आपने इसे बनाना कैसे है, आपने कैसे मिट्टी डालनी है, कौन सा पौधा आपने लगाना है, प्लांटर्स जो नीचे हैं उनमें आपने कौन सा पौधा लगाना है, जो ऊपर प्लांटर है आप कौन कौन सा पौधा उनमें लगा सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं इसके बेस की। देखिए हमारे पास ये प्लास्टिक का पाइप है, जो इसका डायामीटर है वो छः इंच का है। बार बार हमसे पूछा जाता है कि डायामीटर कितना है, तो हमने ये छः इंच के डायामीटर के पाइप लिए हैं दोस्तों, बाज़ार से मिल जाते हैं, आप कहीं कबाड़ से भी लेकर आ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हमने क्या किया है कि इन पाइप्स को हमने पाँच पाँच फीट के हिसाब से काट लिया है। कहने का भाव है कि जो यहाँ से लेकर यहाँ तक इसकी जो हाइट है वो दोस्तों पाँच फीट के करीब है। अब आप देखिए कि पाँच फीट में हमने दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं पहला प्लांटर ऊपर है, उसके बाद दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा, टोटल पांच प्लांटर्स इसमें बन जाते हैं। अब बात करते हैं कि हमने ये प्लांटर्स दोस्तों कैसे बनाने हैं। आप देखिए जो हमने इसको बना रखा है इसको कैसे बनाना है। सबसे पहले आपने क्या करना है कि आपने दोस्तों निशानी लगा लेनी है। देखिए हमने डेढ़ डेढ़ फीट की दूरी पर निशानी लगा रखी है। आप देखिए कोई भी प्लांटर जो है वो एक प्लांटर के नीचे नहीं, हमने थोड़ा साइड में रखा है, क्योंकि जब यहाँ पर कोई प्लांट लगाएंगे वो फैलेगा तो वो इस प्लांट को डिस्टर्ब नहीं करेगा।
आप दोस्तों क्या करना है कि आपने निशानी लगाकर इसको ऐसे दोस्तों कटवा लेना है। आप किसी मैकेनिक से भी ये काम करवा सकते हैं, अगर आप हैंडी हैं तो आप खुद भी कर सकते हैं। हमने खुद ही कोशिश की है और देखिए कितनी खूबसूरती से ये प्लांटर्स बन गए हैं। दोस्तों यहाँ से आपने ऐसे काट लेने के बाद क्या करना है कि एक बॉटल लेनी है और एक आपने हॉट गन का भी इस्तेमाल करना है। आपने जब इसको काट लेना है तो हॉट गन दोस्तों इस पर लगानी है। यहाँ का जो हिस्सा है वो मुलायम हो जाएगा। उसके बाद आपने ऐसे बॉटल इंसर्ट कर देनी है। बॉटल इंसर्ट करने के बाद ऊपर से आपने दोस्तों पानी का थोड़ा सा इसके ऊपर स्प्रे कर देना, जिससे कि ये पाइप जल्दी सख्त हो जाएगा। बोतल को आपने बाहर निकाल लेना है। ऐसे आपका ये प्लांटर तैयार हो जाएगा। आपने सेम प्रोसेस रिपीट करना है। तो इस प्रकार देखेंगे कि आपके प्लांटर्स तैयार हो जाएंगे। और यहाँ देखिए दोस्तों नीचे हमने एंड कप लगा रखा है। यहाँ देखिए एंड कप का ये भाव है कि जो भी आपने इसमें मिट्टी डालनी है। दोस्तों मिट्टी की बात भी करेंगे कि आपने मिट्टी का मिश्रण कैसा बनाना है। तो यहाँ नीचे हमने एंड कैप लगा रखे हैं और इन एंड कैप के दोस्तों बीचों बीच हमने होल निकाल रखा है, जो एक्स्ट्रा पानी है वो बाहर निकल जाएगा। तो इस प्रकार आप देखेंगे कि आपके बढ़िया से प्लांटर्स तैयार हो जाएंगे। दोस्तों ये काम आप खुद भी कर सकते हैं, किसी मैकेनिक से भी करवा सकते हैं। फिर आप देखिए कि हमने एक हमारे दोस्तों कमेंट भी आया था हमारे इंस्टाग्राम वीडियो पर कि कहीं जो आपके ये प्लांटर्स हैं ये गिरेंगे तो नहीं। आप देखिए हमारे प्लांटर्स कितनी भी तेज़ हवा है ये नहीं गिरेंगे, क्योंकि यहाँ देखिए हमने ऐसे दीवार के साथ लगाकर इसको दोस्तों ऐसे जो है एक लोहे का एंगल लगा रखा है। आप ऐसे इन प्लांटर्स को फिट कर सकते हैं, चाहे कितनी भी तेज़ आंधी आए कभी भी ये प्लांटर्स नहीं गिरेंगे। अब दोस्तों बात करते हैं मिट्टी की। आपने इनमें मिट्टी का मिश्रण कैसा डालना है। जो हमने इसमें दोस्तों मिट्टी का मिश्रण डाला है, हमने 40% दोस्तों मिट्टी ली है, उसके बाद 30% हमने इसमें CocoPeat को मिक्स किया है। थोड़े से दोस्तों हमने चावल के छिलके, आपको शैलर वगैरह लगा होता है वहाँ से मिल जाएंगे, वो भी हमने इसमें डाले हैं। बाकी हमने इसमें ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र का भी इस्तेमाल किया है। तो इससे क्या है कि एक मिट्टी का मिश्रण बहुत बढ़िया बन जाता है। अब दोस्तों कई बार सवाल आता है कि ऐसे ऊपर अगर हम पानी डालेंगे तो सारा पानी यहाँ से नीचे तक निकल जाएगा। ऐसा नहीं होता। आप यहाँ ध्यान से देखें कि ऐसे दोस्तों ये पाइप जहाँ से अंदर को गया है, जो मिट्टी है देखिए यहाँ पर सारी रुक गई है। ऊपर से पानी डालेंगे, पानी नीचे तो आएगा पर इतनी ज़्यादा मात्रा में नहीं आएगा कि यहाँ ऊपर का पानी जो ख़त्म हो जाए। आपको थोड़ा-थोड़ा पानी सब में डालना पड़ेगा।
दोस्तों, ये बात हो गई मिट्टी तक की। अब बारी आती है कि आपने कौन से पौधे कहाँ पर लगाने हैं। सबसे पहले आप अभी देख रहे हैं कि हमने ऊपर बैंगन लगाए हैं, क्योंकि जो बैंगन है वो सारा साल की फसल होती है। तो नीचे देखिए हमारे पौधे मैच्योर हो गए, फ्रूटिंग उन्होंने दे दी थी, अभी हमने वहाँ से यहाँ से निकाल दिया है इनको। अभी यहाँ पर हम सर्दियों वाले पौधे लगाएंगे। तो आपने बैंगन सबसे ऊपर लगाने हैं, आप रिज़ल्ट देख सकते हैं कितने बढ़िया रिज़ल्ट हैं। उसके बाद आप जो बीच वाले प्लांटर्स हैं उनमें आप दोस्तों टमाटर के पौधे लगा सकते हैं, शिमला मिर्च के पौधे लगा सकते हैं, आप मिर्ची के पौधे लगा सकते हैं। बहुत बढ़िया ढंग से हो जाते हैं, हमें बहुत अच्छे नतीजे इनके यहाँ से मिले हैं। दोस्तों अगर आप सब्जियां नहीं भी लगाना चाहते, मान लीजिए आपने कोई ऊपर सब्जी लगा ली है, आप नीचे फ्लावर्स भी लगा सकते हैं, तो जैसे कि आप अपने घर को खूबसूरत बना सकते हैं। बहुत थोड़ी जगह पर ही आपको ढेर सारी ऑर्गेनिक सब्जियां खाने को मिल जाएंगी। दोस्तों देखिए, सबसे बड़ी खूबी तो यह है कि थोड़ी सी जगह पर ही आपको इतनी सब्जियां यहाँ से मिल सकती हैं। अब बात आती है आपने केयर क्या करनी है इसकी। जैसे देखिए हमें कमेंट्स पहले भी आए थे कि गर्मियों में ये बहुत ज़्यादा हीट हो जाएंगे तो यहाँ सब्जी नहीं लगेगी, ऐसी कोई बात नहीं है। आप लगातार पानी डालते रहेंगे तो ऐसा ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आती। हाँ, एक बात ज़रूर है, आपको पानी जो है दोस्तों रोज़ का रोज़ ही इनको देना पड़ेगा, जिससे कि आपको ऐसे खूबसूरत रिज़ल्ट यहाँ से मिल जाएंगे। अब दोस्तों दूसरी बात, दूसरा फ़ायदा इसका ये है कि इसमें वीड्स बहुत कम उगते हैं, बहुत कम घास फूस उगती है, आपको बार-बार गुड़ाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप यकीन मानिए कि हमने दोस्तों देखिए यहाँ बैंगन यहाँ लगे हैं, हमने आज तक कभी भी यहाँ बीच में गुड़ाई नहीं की है। हाँ, आप एक ध्यान ज़रूर रखिएगा कि आपने ऐसी अगर फ्रूटिंग लेनी है तो आपको फर्टिलाइज़र हर 15 से 20 दिन में इसमें डालना होगा, इसको देना होगा। फर्टिलाइज़र आप कैसा दोस्तों डाल सकते हैं, जैसे अभी सर्दियां आ रही हैं तो आप सरसों खली का इस्तेमाल कर सकते हैं। सरसों खली दोस्तों आधा किलो सरसों खली आप दो लीटर पानी में भिगोकर एक दिन के लिए रख दीजिए। उसके बाद उसमें कुछ 10-11 लीटर पानी दोस्तों ऐड कर दीजिए। उस फर्टिलाइज़र को दोस्तों आप आपके घर में जैसे कटोरी होती है आम सब्जी वाली, आप एक एक कटोरी इनके ऊपर डाल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आधी कटोरी उस फर्टिलाइज़र की आप इन नीचे वाले प्लांटर्स में डाल सकते हैं। और भी दोस्तों फर्टिलाइज़र हैं जैसे केंचों की खाद जिसे वर्मी कंपोस्ट कहा जाता है, उसे भी आप पानी में घोल कर इसमें डाल सकते हैं। तीसरा दोस्तों काउ डंग आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। काउ डंग को भी आप पानी में घोल कर उसी मात्रा में इसको दे सकते हैं। सो इनको फर्टिलाइज़र देने की दोस्तों कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं आती, आपने बस इस चीज़ का ध्यान रखना है। दोस्तों जब हमने इंस्टाग्राम पर इसके रिगार्डिंग रील अपलोड की थी तो हमें कुछ कमेंट्स आए थे कि ये बहुत महंगा पड़ जाएगा। मैं यहाँ आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, इसका खर्च केवल एक बार का है। ये आपसे 10-11 साल कहीं नहीं जाएंगे, ये नहीं टूटेंगे, ना ही दोस्तों इनका कोई नुकसान होगा। तो आप 10-11 साल इनसे सब्जियां ले सकते हैं, इसलिए आपको ये कोई महंगा नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों आप भी अपने घर में अपनी बालकनी में बना लीजिए ऐसा vertical garden. ऐसी ही वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप Facebook Page पर हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों ऐसे ही कुछ सीखते रहेंगे, कुछ सिखाते रहेंगे। अगर आपके पास कुछ आइडियाज़ हो तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिख भेजिएगा। फिर मिलेंगे gardening के ऊपर किसी नई वीडियो में। तब तक खूब gardening कीजिए, खुश रहें, आबाद रहें।